हमज़ कारें पेन बाशपई अपने यूटूब चैनल महित पेन बाशपई पे आपका बहुत-बहुत सवगत करता हूँ SSC, CHSL और CGL वाले जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुन्टी है एक SSC में वेकेंसी निकली है जिसका नोटिफिकेशन भी आपका चुका है और यह जो जौब है वो काफी आसान है आप लोगों के लिए क्योंकि आपकी प्रप्रेशन उस लेवल की है कि अगर आप थोड़ा से एफट करेंगे तो आसानी से आप इसमें जौब पा सकते हैं और आज मैं इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा इसका नोटिफिकेशन जो है वो SSC ने निकाल दिया है तो कब तक फार्म भरे जाएंगे क्या सलेवे से और मतलब किस किस पोर्षन से कितने कोशन आएंगे और मतलब इसकी टेस जो है उसका क्रेटरिय क्या है सारा कुछ मैं आपको यहां पर बताऊंगा बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप पूरा देखिए आपको सारी जानकरी बहुत इच्छे तरीके से समझ में आने वाली है तो चलिए स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इस बुक के बारे में बताना चाहता हूं यह SD publication की बुक है यह आपके लिए काफी helpful होने वाले क्योंकि इसमें हिस्टी के सारे question जो अभी तक SST के exam में आ चुके है 1999 से लेकर के आप तक चाहें वो CHSL का exam हो CGL का exam हो CPO का मतलब SST जितने वी exam कराता है उसमें हिस्टी के जो question अभी तक पूछे गए हैं वो सारे question इस बुक में तो इसका जो link है वो description में दिया हुआ है बहाँ से जाके आप इस बुक को purchase कर सकते हैं तो चलिए अब बात करते हैं अपने main point पे vacancy का मैं जिकर कर रहा था वो vacancy है SSC stenographer grade C and grade D examination 2022 इसका notification आप का चुका है इसकी जो last date payment करने की वो 69 2022 है अब इसके बारे में क्यों आपको बता रहा हूँ क्योंकि जो CHSL वाले बच्चे हैं और CGL वाले बच्चे हैं वो जरूर इसमें form fill up करें क्योंकि आप थोड़ा सागर effort क करेंगे तो आप आसानी से इसमें job पा सकते हैं क्योंकि CHSL कि अगर आप preparation कर रहे हैं तो आप tapping भी सीख रहे हैं ठीक है तो tapping आपकी अच्छी खासी है सिर्फ इसमें आपको start hand सीखना है जो कोई बहुत बढ़ी बात नहीं है अगर आप proper guidance के साथ preparation करते हैं start hand सीखते हैं किसी अच्छे सहस्तान में तो आप मतलब 6-7 मेने में आप आराम से बहुत अच्छी start hand सीख जाएंगे तो सिर्फ इसमें start hand आपको सीखनी है बाकी यह जो job है वो बहुत अच्छी job है CHSL से काफी best job है और इसमें जो promotion है वो भी काफी अच्छे हैं अगर आप किसी department में job करते हैं तो आप इस post की आहिमियत को समझ सकते हैं जैसे for example अगर आप income tax में as a tax assistant और कोई बंदा income tax department में as a stenographer है तो वो कहीं न कहीं आपसे अच्छे designation पर होगा और उसकी जो पहुँच होगी वो आपसे काफी better होगी तो इसलिए मैं आपको इस post के बारे में suggest कर रहा हूं क्योंकि इ वो काफी आसान है और यहां पर selection आप काफी आसानी से ले सकते हैं जो कि जो minimum qualification है वो कितनी है 12 अब 12 पास होने चाहिए किसी भी board से ठीक है बात करूं age limit की कि कि कितने साल से कितने साल तक के बचे जो है वो form को fill up कर सकते है तो जो stenographer grade C का exam है उसके लिए 18 से 30 वर्स होनी चाह ठीक है बाकी age relaxation किस तरीके से मिलेगा वो आप लोग देख पा रहा होंगे ठीक है अब इसके हम बात कर लेते हैं slavage कि इसका जो slavage से वो क्या है बाकी सारी चीजे जो है वो normal है वो आप पढ़ सकते है ठीक है इसके अगर हम बात करें यहां पे skill test होगा आपका stenograph मतलब यह based examination will be required to appear in the skill test for stenography the candidate will be given one dictation for 10 minutes 10 minutes आपको time मिलेगा in English और Hindi as opted by the candidate in the online application form जब आप online form बरेंगे तो उसी में आपको चूज करना पड़ेगा कि आप short hand जो है वो English में देना चाहते है या हिंदी में देना चाहते है at the speed of 100 words per minute for the post of stenographer C and 80 words per minute for the post of stenographer grade D अगर आप grade C के लिए अपको speed और अगर आप grade D के लिए है तो आपको 80 words per minute चाहते है तो बहुत ज़्यदा speed नहीं है जब आप practice करेंगे इसकी तो आसानी से यह speed आपकी आजाएगी सबसे अच्छी बात क्या है यहंपर कि आपको सिर्फ एक exam प्री का exam होगा उसके बाद आपको short hand का exam देना है उसी को inglis में और D जिये तो हिंदी में देना चाहते है और जो English है उसके 100 question आएगा यानि कि total जो paper होगा वो 200 question होगे और 200 number का होगा तो जो CHSL वाले बच्चे हैं और CGL वाले बच्चे हैं वो काफी इस चीज़ से familiar हैं मतलब वो CHSL का exam निकालने हैं CGL का exam निकालने हैं तो English उनकी ठीक ठाक है जो CHSL वाले हैं इंगलिस ठीक ठाक है रिजिनिंग भी ठीक ठाक है आपको GS पे काम करता है थोड़ा सा बाकी easily आप जाब पा सकते इसलिए मैं आपको यह post के बारे में suggest कर रहा हूं सकता हूं कि अगर इमानदारी से इस पर काम करेंगे इमानदारी से इस post के बारे में अगर चाहेंगे कि आपको यहां पर selection मिले तो जो आपका साथ हैंड़े वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं आप आपासानी से सीख सकते हैं और यहां पर selection ले सकते हैं सीजियल की compare में और सीचसल की compare में यहां पर selection लेना काफी आसान है और सीचसल में इस बार बहुत ज़्यदा competition होने वाला है क्योंकि PSA की vacancy अलग हो गई है तो काफी कम vacancy आएग जिसकी वज़े से यहां पर काफी tough competition जो होने वाला है तो जो सीचसल वाले बच्चे हैं और सी करता हूं कि जो बाते में आप तक पहुंचाना चाहता था उन बातों को आप अच्छे तरीके से समझ पाया होंगे आपको करना क्या है इस वीडियो को ज्यादा सेर करना है उसके लाभा अगर आप चैनल पर नए है और आपने अभी तक से subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल क को सब्सक्राइब करना मत दूलेगा